नमस्कार। मनोविज्ञान एवं जीवन के अंत, इस अध्याय के अंतिम भाग को लेकर हम प्रस्तुत हुए हैं और इसमें चर्चा बहुत ज़्यादा नहीं है। इसमें हम स्वास्थ्य व्यक्ति के व्यवहार पर उसका प्रभाव की ही चर्चा करेंगे। थोड़ा एडजस्ट कर लें, ये थोड़ा समय ले लेता है। स्वास्थ्य स्वास्थ्य के जैविक, मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक पक्ष अंतर्निहित हैं। स्वास्थ्य संबंधी परिणाम केवल रोग का कार्य नहीं है, बल्कि हमारे सोचने तथा व्यवहार करने के ढंग का भी परिणाम है। स्वास्थ्य तथा रोग दोनों में मात्रात्मक संबंध है। कोई व्यक्ति किसी शारीरिक रूप से अशक्तकारी रोग से ग्रस्त हो सकता है, किंतु दूसरी दृष्टि से वह काफी स्वस्थ हो सकता है। विभिन्न संस्कृतियों में रोग एवं उसके बचाव के मॉडल की चर्चा की गई है। जैसे परंपरागत संस्कृति में शारीरिक तत्वों को सामंजस्य, पूर्ण संतुलन पर स्वास्थ्य की निर्भरता को आंका जाता है। पाश्चात्य संस्कृति में स्वास्थ्य पूर्ण रूप से मशीन के कार्य रूप की तरह हो ऐसा माना जाता है। एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका में संचारी रोग, पोषणहीनता जैसी चीज, स्वास्थ्यहीनता की स्थिति पाई जाती है। लेकिन विकसित देशों में कैंसर, हृदय रोग, मनोरोग विकार जैसे रोग पाए जाते हैं। देखिए, हम एक यह हमारा यह हमारा शरीर है, इसे एक इस तरह से दिखाया गया है कि स्वास्थ्य का हमारे शरीर और हमारे मन पर क्या प्रभाव पड़ता है। वैयक्तिक स्तर पर स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक हैं। संज्ञान। हमने देखा है कि कई व्यक्ति ऐसे लक्षणों से ग्रस्त होते हैं, जैसे आ, हमेशा उन्हें मितली आती रहती है, उल्टी की तरह महसूस होता रहता है, उन्हें बराबर जुकाम हो जाता है, उन्हें बराबर पेट दर्द और दस्त की समस्या हो जाती है, तो वे दूसरों की अपेक्षा चिकित्सक से जल्दी सहायता मांगते हैं। सहायता मांगने में ये विभिन्नताएं रोग, उसकी तीव्रता, रोग के कारणों से संबंधित मानसिक जो प्रतिक्रियाएं होती है वह लोगों द्वारा किए गए अंतरों के कारण होती है। संभव है कि कोई व्यक्ति जुकाम के लिए सहायता ना मांगे। यदि यह कारण आरोपित करता हो कि दही खाने से मुझे सर्दी हो गई हो, तो वह चिकित्सा से चिकित्सक से सहायता नहीं भी मांग सकता है। रोग के संबंध में जागरूकता से विश्वास होता है कि यह क्यों उत्पन्न होता है तथा इससे छुटकारा पाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। फिर आता है व्यवहार। मनोवैज्ञानिकों ने प्रबल साक्ष्य द्वारा ये देखा कि हमारे व्यवहार जीवन शैली हमारे स्वास्थ्य को अत्यधिक प्रभावित करते हैं। धूम्रपान, शराब, मादक द्रव्य, असुरक्षित काम व्यवहार, आहार, शारीरिक व्यायाम इत्यादि में अत्यधिक भिन्नताएँ लोगों में पाई जाती है। यह स्वीकार किया जाता है कि हृदय रोग, कैंसर, एचआईवी अनेक अन्य रोग ऐसे हैं जो कि व्यवहार आयुर्विज्ञान में प्रकट हुए हैं। इससे उत्पन्न जो दबाव होते हैं उसके लिए व्यवहार में परिवर्तन पर बल दिया जाता है। सांस्कृतिक एवं सामाजिक कारक के रूप में अब हम देखें कि यह विभेद भी शरीर क्रियात्मक अनुक्रियाओं को प्रभावित करती है, जैसे विद्वेष, क्रोध एवं और सीएचडी में संबंध सभी संस्कृतियों में एक समान नहीं है। यद्यपि संस्कृति तथा शरीर क्रियात्मक अनुक्रियाओं में अंतःक्रिया पर और अधिक साक्ष्यों की आवश्यकता है, किंतु सामाजिक तथा सांस्कृतिक मानक जो भूमिकाओं और लिंगों से जुड़े हैं वे हमारे स्वास्थ्य व्यवहारों को बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। व्यवहार पर टेलीविज़न का प्रभाव। किसी व्यक्ति के व्यवहार पर टेलीविज़न बहुत असर डालता है, तो इसके सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही तरह के प्रभाव पाए जाते हैं। तो हम इसे क्रमशः देखें कि अनुदेश का यह एक प्रभावी माध्यम है। इससे सर्जनात्मकता में वृद्धि होती है, इससे तथ्यात्मक सूचनाओं की प्राप्ति होती है, लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करने में व्यवधान उत्पन्न होता है, सकारात्मक अभिवृत्तियों का निर्माण होता है, अनुकरण की प्रवृत्ति का निर्माण होता है, कैथार्सिस की प्रक्रिया का का भी यह यानी कि तनाव की से विमुक्ति, रेचन का भी कार्य करता है, साथ ही साथ उपभोक्ता की प्रवृत्ति का भी विकास होता है। यहाँ हम देखें कि एक व्यक्ति चीख रहा है, ये व्यक्ति यह तकिए को लेकर नाच रही है। यह कैथार्सिस की प्रक्रिया हो सकती है। कैथार्सिस की प्रक्रिया कुछ इस तरह से काम करती है कि जो सहज आक्रामिक आक्रामक प्रवृत्तियाँ होती है, जो कुछ भीतर रुका होता है, उसे निकाल कर हमारा मानसिक तंत्र में जो विकार हम उत्पन्न होता है वह साफ हो जाता है। तो इस तरह व्यक्ति हल्का महसूस करने लगता है जब उसके अंदर की चीजों को खुले रूप में व्यक्त करने का मौका मिल जाता है। यही कैथार्सिस यानी कि रेचन प्रक्रिया हम इसे कहते हैं।
इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही प्रश्न था। आ, हम हमने सिर्फ़ एक प्रश्न खोजा स्वास्थ्य संबंधी कारकों में से कौन महत्वपूर्ण नहीं है? यहाँ हमारे मनोविज्ञान एवं जीवन से संबंधित अध्याय के छह भागों में हमने इसकी प्रस्तुति की। तो इसका आज इस अध्याय का यहाँ अंत होता है और हम आगे दूसरे अध्याय पर चर्चा करेंगे। तब तक मुझे दीजिए विदा।